मित्रों सपने मन की एक विशेश अवस्ता होते ही जिसमें वास्त विक्ता का आभास होता है आप सभीने अपने जीवन में अनेक प्रकार के सपने देखी होंगे जिनका सपन शास्त्र के अनुसार अपना एक अलग महत्त होता है दोस्तों कुछ सपने ऐसे होते हैं जो शुब शंकेत देते हैं वहीं कुछ सपने ऐसे भी होते हैं जो अशुब गटना का संकेत देते हैं तो आज के वीडियो में हम ऐसे ही पांस सपनों के बारे में जानेंगी जिनको देखने के पस्चात ब्यक्ति बहुत ही आश्चार चकित हो जाता है जैसे सपने में साप देखना, सपने में संभोग करना सपने में इश्वर के दर्सन करना, सपने में उचाई से गिरना या सपने में किसी की मृत्त देखना सुपन शास्त्रिक ने इन सभी का विशेश महत्व बताया गया है मित्रों आपने अपने जीवन काल में इन सपनों को एक ना एक बार जरूर देखा होगा तो आईए जानते हैं कि इन सपनों को देखने से बेक्ति के जीवन में क्या प्रभाव पड़ता है लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चेनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दवाना ना भूले चलिए अब शुरू करते हैं आजका वीडियो दोस्तों पहला सपने में साप देखना स्वप्रशास्त्र के अनुसार अगर व्यक्ति सपने में साप देखता है तो इसका आर्थ है कि व्यक्ति निकट भविस्य में समस्याओं से घिनने वाला है लेकिन अगर व्यक्ति को सपने में साप डसता है तो या इस बात का संकेत देते आ है कि व्यक्ति को जल्दी गंबीर रोग होने वाला है या किसी प्रकार का संकट आने वाला है दोस्तों इसी प्रकार अगर एक पती-पत्नी सपने में संभोग करते हैं तो इसका आर्थ या बताया गया है कि पति-पत्नी का जीवन अच्छा चल लहा है तीसरा अगर व्यक्ति सपने में इश्वर को देखता है तो इसका आर्थ है कि इश्वर व्यक्ति को भक्ति की राह में चलने का संकेत दे रहा है क्योंकि आज की बोतिक्ता की चकाचोंद में व्यक्ति इस्वर का इस्मर्ण करना भूल ही जाता है और गलत राह पे चलने लगता है। ठीक इसी परकार अगर व्यक्ति सपने में उचाई से गिरता है तो सपन शास्तर के नुसार या अच्छा नहीं माना जाता है। इससे व्यक्ति को निकट भविस्थ में हानी का सामना करना पड़ सकता है। और दोस्तों आखीर में अगर व्यक्ति सपने में मृत देखता है तो सपन शास्तर के नुसार या व्यक्ति को दुख या पस्चाद की भावना को व्यक्त करता है। तो मित्रों अब हमें दीजिये इजाजत, आशा करता हूँ स्वपन शास्त्र के नुसार, आप इन सभी सपनों के विशेश महत्त को समझ गई होंगे.